यूक्रेन और रशिया के विवाद का असर बड़ी संख्या में यूक्रेन में पढ़ने वाले भारतीय छात्रों पर भी पड़ा है। छिंदवाड़ा से भी कुछ छात्र यूक्रेन में जाकर पढ़ाई कर रहे हैं। छिंदवाड़ा के तीन छात्र अभी यूक्रेन में फंसे हुए हैं, जिनके अभिभावक अपने बच्चों की सुरक्षा को लेकर चिंता में हैं। यूक्रेन में एमबीबीएस में पढ़ने वाले छात्र प्रत्युष चौरसिया के पिता डॉक्टर प्रशांत चौरसिया से हमारी बात हुई, जो शहर के कोलाढाना में निवास करते हैं। उनका बेटा प्रत्युष एमबीबीएस थर्ड ईयर की पढ़ाई यूक्रेन के खरकीव प्रांत की बीएन कार्जिन यूनिवर्सिटी से कर रहा है। अचानक युद्ध शुरू हो जाने से वह वहाँ पर बंकर में अपनी जिंदगी गुजार रहा है। प्रत्युष का परिवार उसकी सुरक्षा को लेकर बहुत चिंतित है। प्रत्युष के पिता ने बताया कि उनकी लगातार अपने बेटे से बात हो रही है। उसका कहना है कि वहाँ पर सरकार द्वारा कोई व्यवस्था नहीं की गई है। छात्र किसी तरह से अपने पास के बचे हुए पैसे से अपना काम चला रहे हैं। प्रत्युष का परिवार एम्बेसी से भी संपर्क कर रहा है, परंतु अभी तक कोई ठोस नतीजा निकलकर सामने नहीं आया है। प्रत्युष के पिता का कहना है कि प्रदेश एवं देश की सरकार वहां फंसे हुए छात्रों को भारत लाने में मदद करे। उन्होंने मुख्यमंत्री से भी मदद की गुहार की है। प्रत्युष के पिता ने बताया कि वहां पर नेटवर्क की दिक्कत भी आ रही है, जिससे वीडियो कॉल के माध्यम से बात नहीं हो पा रही है और मैसेज में बात करना पड़ रहा है। छात्र वहां पर बंकर में जीवन गुजारने के लिए मजबूर है और बाहर निकलने के लिए एम्बेसी से संपर्क करने की कोशिश कर रही है। इसके अलावा छिंदवाड़ा के ही परासिया रोड निवासी धनंजय कृपान का बेटा संकल्प संकल्प कृपान भी यूक्रेन में फर्स्ट ईयर की पढ़ाई कर रहा है। उसका परिवार भी धनंजय को भारत वापस लाने के लिए प्रयास कर रहा है। धनंजय अभी हॉस्टल में है। धनंजय ने बातचीत में अपने पिता को बताया कि वहां के हालात लगातार बिगड़ रहे हैं, जिससे यहाँ रहना मुश्किल होता जा रहा है।
मेरी उससे कल दिन भर में कम से कम तीस से चालीस बार फ़ोन पे वीडियो कॉलिंग से बात हुई, परंतु कुछ कुछ देर में इंटरनेट चला जा रहा था तो केवल टेस्ट मैसेज की वजह से उससे मेरे से बात हो पाई। वहाँ है जो भय का माहौल बना हुआ है, चारों तरफ बमबारी और चारों तरफ युद्ध के पोते घूम रही हैं, जिसके कारण क्या है बच्चों में बहुत भय का माहौल बना हुआ है। वहाँ पे खाने पीने की किसी प्रकार की कोई व्यवस्था नहीं है। बच्चे लोगों के पास जो रुपया है उसी में वो थोड़ा सा पैसा से कुछ खरीद करके अपना खुद का खाना खा रहे हैं। वो वहाँ के प्रशासन के द्वारा भी किसी प्रकार की कोई मदद की नहीं जा रही है।
BCN news के लिए छिंदवाड़ा से शेखर राजपूत की रिपोर्ट।